पहली बार 1931 में जातिगत जनगणना हुई थी। जातिगत जनगणना सहायता के योग्य लाभार्थियों की पहचान करने का सरकार का किया गया एक उपाय है। अक्टूबर 2017 में जस्टिस जी रोहिणी की अगुवाई में रोहिणी आयोग गठित किया था। नमस्कार, मैं हूं प्रशांत भारद्वाज और आप देख रहे हैं NewsroomPost. हाल ही में ओबीसी हितों से जुड़े दो अहम फैसले कर चुकी मोदी सरकार जाति जनगणना को मंजूरी दे सकती है। कोरोना की वजह से अब तक राष्ट्रीय जनगणना प्रक्रिया शुरू नहीं हो पाई है, इसलिए सरकार जातीय जनगणना पर जल्दबाजी नहीं दिखा रही। इस मुद्दे पर सरकार फिलहाल देखो और इंतजार करो की रणनीति अपना रही है। इस संबंध में सरकार को अभी रोहिणी आयोग की रिपोर्ट का भी इंतजार है। जातीय जनगणना के मुद्दे पर कई विपक्षी दलों और सरकार के घटक दलों का रुख भी मुखर है। जेडीयू, अपना दल, आरपीआई जैसे दल लगातार जातीय जनगणना की मांग कर रहे हैं। इस मसले पर केंद्र सरकार ने विमर्श का दौर तो किया, लेकिन वो किसी तरह की जल्दबाजी में नहीं है। कोरोना की वजह से टल रहे जनगणना कार्य का पहला चरण अब अगले साल ही शुरू होने की उम्मीद है। वहीं इसका दूसरा चरण 2023 में शुरू होगा, जिसमें जनगणना, भाषा, साक्षरता, पलायन जैसे विषय शामिल होंगे। जाहिर तौर पर ऐसे में जनगणना का मुख्य काम 2023 से शुरू होकर 2024 के लोकसभा चुनाव तक चलेगा। इसलिए सरकार जातीय जनगणना के सवाल पर जल्दबाजी दिखाने के मूड में नहीं है। अब आखिर ये जातीय जनगणना क्या होती है, आम जनगणना से ये कैसे अलग होती है, ये रोहिणी आयोग क्या है जिसकी रिपोर्ट का मौजूदा वक्त में सरकार को इंतजार है, साथ ही जातिगत जनगणना से आपको क्या फायदे और नुकसान हो सकते हैं, ऐसे सभी सवालों के जवाब आपको हमारी इस वीडियो में मिलेंगे। तो चलिए सबसे पहले आपको बताते हैं जातीय जनगणना क्या है और ये कब शुरू की गई थी। दरअसल अंग्रेजों के दौर में भारत में जातियों के हिसाब से लोगों को गिना जाता था। पहली बार 1931 में जातिगत जनगणना हुई थी। 1941 में भी जातीय जनगणना हुई, लेकिन आंकड़े पब्लिश नहीं किए गए थे। इसकी वजह तब के जनगणना कमिश्नर MW Yeats ने बताई थी कि पूरे देश की जाति आधारित टेबल तैयार नहीं हो पाई थी। इसके बाद अगली जनगणना से पहले देश आजाद हो गया। 1951 में सिर्फ अनुसूचित जातियों और जनजातियों को ही गिना गया, यानी अंग्रेजों वाले जनगणना के तरीके में बदलाव कर दिया गया। जनगणना का ये ही स्वरूप कमोबेश अभी तक चला आ रहा है। 2011 में प्रणब मुखर्जी की अगुवाई में एक कमेटी बनाई गई। इसने जाति जनगणना के पक्ष में सुझाव दिया। इस जनगणना को नाम दिया गया socio economic and caste census यानी SECC।
अब आपको बताते हैं कि कैसे जातीय जनगणना आम जनगणना से अलग होती है। भारत में जनगणना की शुरुआत ब्रिटिश शासन के दौरान साल 1881 में हुई थी, जबकि जातीय जनगणना 1931 में पहली बार की गई। जनगणना का आयोजन सरकार, नीति निर्माताओं, शिक्षाविदों और दूसरे लोगों द्वारा भारतीय जनसंख्या से संबंधित आंकड़े हासिल करने, संसाधनों तक पहुंचने, सामाजिक परिवर्तन और परिसीमन से संबंधित आंकड़ों का इस्तेमाल करने के लिए किया जाता है। जबकि जातिगत जनगणना में हर व्यक्ति से उसका विशिष्ट जातिगत नाम पूछा जाता है, जिससे सरकार को यह पुनर्मूल्यांकन करने में आसानी हो कि कौन से जाति समूह आर्थिक रूप से खराब स्थिति में है और कौन बेहतर स्थिति में है। जहां जनगणना भारतीय आबादी की एक व्यापक तस्वीर पेश करती है, तो वहीं जातिगत जनगणना सहायता के योग्य लाभार्थियों की पहचान करने का सरकार का किया गया एक उपाय है, जो सामाजिक असमानता को भी उजागर करने का काम करती है। तो अब आपको बताते हैं कि ये रोहिणी आयोग क्या है। असल में ओबीसी आरक्षण को संतुलित करने के लिए सरकार ने अक्टूबर 2017 में जस्टिस जी रोहिणी की अगुवाई में रोहिणी आयोग गठित किया था, जिसकी रिपोर्ट अभी आनी बाकी है। आयोग को कई बार विस्तार मिल चुका है। उम्मीद ये भी जताई जा रही है कि आयोग इस साल के अंत तक अपनी रिपोर्ट पेश कर देगा। इस आयोग की रिपोर्ट जब भी आएगी तब सियासी हलचल जरूर तेज होगी, क्योंकि इस वक्त 2700 जातियां ओबीसी में शामिल हैं। इनमें से 1700 जातियां अब भी आरक्षण के लाभ से वंचित हैं। एक अनुमान के मुताबिक ओबीसी में शामिल करीब 3 दर्जन जातियां आरक्षण का 70% लाभ हासिल कर रही हैं। जातीय जनगणना से खासतौर पर समाज के उन तबकों को फायदा मिलता है जिनकी आबादी में हिस्सेदारी तो ज्यादा है, लेकिन उन्हें आरक्षण समेत दूसरी सरकारी योजनाओं के फायदे से वंचित रहना पड़ता है। जातीय जनगणना के बारे में जानकारी देने वाला हमारा ये वीडियो अगर आपको अच्छा लगा हो तो इसे लाइक करें, शेयर करें और कमेंट सेक्शन में कमेंट करके अपनी बात हम तक जरूर पहुंचाएं। साथ ही वीडियो के नीचे दिए हुए सब्सक्राइब बटन को दबाकर चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और उस नोटिफिकेशन बेल को भी दबाना ना भूलें जो हमारे हर ताज़ा वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंचाएगी। नमस्कार।